नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel N.P Group में। तो दोस्तों देखिए, जेवर एयरपोर्ट के और उससे रिलेटेड बहुत ही अच्छी जानकारी है, बहुत ही लेटेस्ट जानकारी है वहाँ के आसपास के क्षेत्र की, नोएडा की और देखिए गौतम बुद्ध नगर जिले। इसमें दोस्तों वहाँ से हाई स्पीड रेल का रूट निकल रहा है और उसको देखिए कौन कौन से स्टेशनों से कनेक्ट किया जा रहा है दोस्तों, कहाँ कहाँ से निकल के जा रहा है, इसमें कौन कौन से ज़िले पड़ेंगे, कौन कौन से शहर पड़ेंगे, दोस्तों इसमें पूरी जानकारी है। और देखिए उसके साथ साथ यहाँ पर ऐसा ये सर्वे भी किया जा रहा है दोस्तों। तो वहाँ पर देखिए खैर क्षेत्र में यहाँ पे ज़मीन ली जा रही है किसानों की, वो तो वहाँ पे ये सर्वे किया जा रहा है। तो दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छी जानकारी, तो आप इस जानकारी को पूरा देखिए और बने रहिए हमारे साथ। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है Delhi Varanasi high speed rail के लिए चल रहा एस आई ए सर्वे। तो देखिए दोस्तों दिल्ली से वाराणसी के लिए हाई स्पीड रेल की सर्वे चल रहा है और देखिए इसको कहाँ कहाँ से कनेक्ट किया जा रहा है, कौन कौन से इसमें स्टेशन जोड़े जा रहे हैं, इसमें दोस्तों पूरी जानकारी है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। जागरण संवाददाता greater Noida, Delhi Varanasi high speed rail corridor के लिए social impact assessment S I A survey शुरू हो गया है। कॉरिडोर के लिए जिन किसानों की जमीन ली जाएगी उन पर परियोजना के सामाजिक आर्थिक प्रभाव के आकलन के साथ अन्य ब्यौरा एकत्रित किया जा रहा है। अलीगढ़ जिले की खैर तहसील में इस सर्वे का काम चल रहा है। एस आई ए सर्वे का कार्य पूरा होने के बाद ही जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू होगी। तो देखिए दोस्तों एस आई एक सर्वे शुरू हो गया है और इस देखिए जिन किसानों की ज़मीन ली जाएगी इस कॉरिडोर के लिए उनको आर्थिक प्रभाव के आकलन के हिसाब से उनका ब्यौरा एकत्रित किया जा रहा है और दोस्तों उनकी फुल जानकारी ली जा रही है। दिल्ली से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी को जोड़ने के लिए 816 किलोमीटर लंबे हाई स्पीड रेल कॉरिडोर का निर्माण होगा। यह कॉरिडोर दिल्ली के सराय काले खां से शुरू होकर वाराणसी तक जाएगा। उत्तर प्रदेश के कई बड़े एवं औद्योगिक शहरों को जोड़ेगा। हाई स्पीड से दिल्ली से वाराणसी तक की यात्रा महज चार घंटे में पूरी होगी। तो देखिए दोस्तों दिल्ली से सीधे वाराणसी के लिए जोड़ने के लिए देखिए दोस्तों यहाँ पे 816 किलोमीटर का रेल कॉरिडोर का निर्माण किया जा रहा है और देखिए इसको सराय काले खां से शुरू होकर वाराणसी तक किया जा रहा है और उसके साथ साथ देखिए यहाँ पर कई बड़े बड़े औद्योगिक शहरों को भी जोड़ेगा ये। गौतम बुद्ध नगर में दो स्टेशन, तो देखिए दोस्तों गौतम बुद्ध नगर में दो स्टेशन है। गौतम बुद्ध नगर में हाई स्पीड रेल के दो स्टेशन होंगे। सराय काले खां के बाद पहला स्टेशन नोएडा सेक्टर 148 होगा और दूसरा स्टेशन नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा। इसके बाद यह ट्रैक यमुना एक्सप्रेसवे समानांतर जाएगा। आगरा से यह आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे के समानांतर होकर जाएगा।
नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को हाई स्पीड रेल से कनेक्टिविटी दी जाएगी। एयरपोर्ट की टर्मिनल बिल्डिंग में इसका स्टेशन बनाने की योजना है। दिल्ली से नोएडा स्टेशन एयरपोर्ट तकरीबन 20 मिनट में पहुँचा जा सकेगा। तो देखिए दोस्तों, इसको सीधे जेवर एयरपोर्ट से नोएडा एयरपोर्ट से जोड़ा जा रहा है और देखिए इसके साथ यहाँ पर पहुँचने के लिए देखिए सिर्फ 20 मिनट लगेंगी दिल्ली से नोएडा आने के लिए। तो देखिए दोस्तों, कितनी अच्छी जानकारी इस वीडियो में, और भी इसमें जानकारी है तो आप देखते रहिए इस वीडियो को। यह होंगे स्टेशन। तो देख लेते हैं दोस्तों कौन कौन से स्टेशन रूट पे कनेक्ट किए जा रहे हैं। सराय काले खां, नोएडा सेक्टर 148, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, मथुरा, आगरा, कन्नौज, लखनऊ, रायबरेली, इटावा, प्रयागराज, भदोही, वाराणसी होंगे। तीन चरणों में पूरी होगी परियोजना। तो देखिए दोस्तों, ये स्टेशन इसमें नोएडा से दिल्ली से नोएडा के लिए और देखिए यहाँ से सीधे वाराणसी जाने के लिए ये बीच बीच में स्टेशन पड़ रहे हैं। यह परियोजना तीन चरणों में पूरी होगी। 2025 तक पहला फेज व 2028 तक तीनों फेज पूरे होंगे, हो जाएँगे। पहले फेज में दिल्ली से आगरा, दूसरे में आगरा से लखनऊ व तीसरे में लखनऊ से वाराणसी शामिल हैं। दिल्ली से आगरा के बीच कॉरिडोर करीब एक सौ पचानवे किलोमीटर लंबा होगा, जबकि आगरा से लखनऊ 316 और लखनऊ से प्रयागराज एक सौ तिरासी व प्रयागराज से वाराणसी 122 किलोमीटर होगा। इस पर करीब 300 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हाई स्पीड रेल दौड़ेगी। तो देखिए दोस्तों, दिल्ली से आगरा पहले चरण में होगा और दूसरे में आगरा से लखनऊ व तीसरे में लखनऊ से सीधा वाराणसी के लिए जोड़ा जा रहा है इसको। और देखिए दिल्ली से वाराणसी को जोड़ने के लिए इसमें जो मीटर जितने भी इसमें दूरियाँ दोस्तों इसमें सारी दी गई हैं। और देखिए दोस्तों, इस रूट पर करीब 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हाई स्पीड रेल दौड़ेगी। शुरू हुआ एस आई ए सर्वे। तो देखिए दोस्तों, एस आई ए सर्वे शुरू हो गया है। हाई स्पीड रेल के लिए एस आई ए सर्वे शुरू हो चुका है। फिलहाल अलीगढ़ जिले की खैर तहसील क्षेत्र में यह सर्वे किया जा रहा है। इसके तहत जमीन के स्वामी, जमीन की प्रकृति, जाति परियोजना के लिए जमीन की सहमति, जमीन में मुआवजे के अलावा अन्य सहायता की अपेक्षा परियोजना के लिए भूमि का क्षेत्रफल, उस पर बने भवन आदि की जानकारी जुटाई जा रही है। हालाँकि अभी गौतम बुद्ध नगर में एस आई ए सर्वे शुरू नहीं हुआ है। एस डी एम जेवर रजनीकांत का कहना है कि अभी जेवर क्षेत्र में परियोजना के लिए एस आई ए सर्वे शुरू नहीं हुआ है। तो देखिए दोस्तों, जेवर क्षेत्र में अपने गौतम बुद्ध नगर क्षेत्र में अभी ऐसा ये सर्वे शुरू नहीं हुआ है और ये अभी खैर तहसील में दोस्तों वहाँ का जो क्षेत्र है उसमें शुरू हो गया है और वहाँ की ज़मीन की पूरी जानकारी ली जा रही है और पूरी किसानों की जानकारी ली जा रही है कि क्या है इसकी पूरी ज़मीन की डिटेल्स। तो दोस्तों ये जानकारी थी जेवर एयरपोर्ट से रिलेटेड और वहाँ के आसपास के क्षेत्र की कि देखिए दोस्तों वहाँ पर क्या होने जा रहा है और वहाँ पे हाई स्पीड रेल का निर्माण किया जा रहा है, उसके लिए कॉरिडोर बनाया जा रहा है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद दोस्तों।